तो गाइज़ आपके सामने है यहाँ पे 500 वोल्ट आरएमएस का Amplifier Board, जो कि काफ़ी दिन पहले मैंने इसकी Testing Video डाली थी, प्रॉपर तरीके से इसको टेस्ट करके दिखाया था। जो जो इसके फीचर्स थे वो सारे के सारे आप लोगों को बताए थे कि भाई इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से ये काम करता है। तो काफ़ी सारे जो लोग हैं वो बोल रहे थे कि सर रेट आप लोगों ने नहीं बताया है, और ये अभी तक मतलब जितने बंदे आ रहे थे मैं उन्हीं को दे रहा था, इसका रेट वगैरह जो हमने डिस्क्लोज नहीं किया था। और क्योंकि इसको ना प्रॉपर तरीके से एक तरीके से टेस्ट करना था कि मतलब कितना दम है इसके अंदर, क्या कुछ है, क्या हिसाब किताब है। तो काफ़ी सारे जो प्रोफेशनल बंदे हैं डीजे वगैरह के यूज़ करते हैं, उनको पता होता है भाई किस तरीके से क्या यूज़ करना है। तो इस तरीके के जो बंदे थे उनको मैंने इसको टेस्ट करने के लिए दिया कि भाई आप इसको टेस्ट करो और रिजल्ट हमें बताओ। तो इसका जो रिजल्ट है उसकी मैंने वीडियो भी डाली थी यूट्यूब पे, अपना शॉर्ट्स में डाली थी। तो काफ़ी तगड़ा रिजल्ट इस लोग इस Amplifier Board का उन्होंने मेरे को बताया कि भाई काफ़ी अच्छा सर्किट है, काफ़ी अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को कवर करता है और एक अच्छी परफॉर्मेंस देता है। तो इसलिए फाइनली इसका जो रेट है वो डिस्क्लोज आज हो जाएगा इस वीडियो में। और इसके अभी तो फ़िलहाल लिमिटेड ही है मेरे पास, ये इतना ज़्यादा माल हमने इसका बना के रखा हुआ नहीं है, लिमिटेड है, लेकिन आप लोगों के लिए अवेलेबल हो जाएगा। और काफ़ी टाइम से मतलब थोड़ी सी तबीयत सी ख़राब चल रही थी क्योंकि बॉडी में इन्फेक्शन वगैरह हो गया था मेरा, तो काम वगैरह मैं कर नहीं पा रहा था, तो इसलिए थोड़ा सा वीडियो वगैरह लेट हो रही थी। और वीडियो पिछले कुछ दिनों से मैंने रेगुलर की है अभी। तो चलिए इसके बारे में मोटी मोटी सी जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ। और इसकी जो Testing Video है अगर वो आप लोगों को देखनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसकी जो Testing Video है वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे नज़र करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा 500 वोल्ट ऑल जोन प्रोटेक्टेड। तो साफ साफ सी जाहिर सी बात है कि इसकी जितनी भी सेक्शन है, चाहे वो ड्राइवर सेक्शन है या फिर स्पीकर प्रोटेक्शन वगैरह है, वो सारा का सारा प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्ट किया गया है। और जैसे कि कई बार क्या होता है, स्पीकर की वायर आपस में टच हो जाती है, तो वहाँ पे क्या होता है, हमारे यहाँ पे जो रिले है वो ट्रिप हो जाती है। यानी कि भले ही इसकी स्पीकर की वायर आपस में टच हुई पड़ी रहे तो इसका कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। तो यहाँ पे है अपना प्लस माइनस और ग्राउंड, यहाँ पे देनी है हमें प्लस माइनस पचास वोल्ट। हालांकि हम पचपन जीरो पचपन ए सी वोल्ट से जो डीसी में कन्वर्ट होती है वो भी लगा सकते हैं। पचास जीरो पचास हमने इसके एक सेफ जो सेफर साइड होती है उसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है। कोई ज़रूरी नहीं कि भाई पचास जीरो पचास ही आप दे सकते हो, इसमें आप नब्बे जीरो नब्बे डी सी वोल्ट तक दे सकते हो, ईजिली चलेगा आपका, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पे आता है हमारा फ्यूज होल्डर वगैरह, तो यहाँ पे लग जाएंगे हमारे फ्यूज, जो कि बीस एम्पियर के हम इसके अंदर लगा सकते हैं, पच्चीस एम्पियर के लगा सकते हैं। आपके ट्रांसफार्मर के हिसाब से और आपके लोड के हिसाब से आपको यहाँ पे फ्यूज लगाने हैं कि भाई आपका जो लोड है वो कितना रहने वाला है, कितने एम्पियर तक आपका जो बोर्ड है वो लेगा। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लोगों को फ्यूज लगाना होता है। ये नहीं है कि भाई कुछ भी मुंह उठा के इसके अंदर से फ्यूज हमें लगा देने हैं, ठीक है। हालांकि हम इसके अंदर 20 एम्पियर के फ्यूज लगा के देते हैं, ये नहीं कि भाई हम फ्यूज नहीं देंगे इसके साथ में, फ्यूज आपको मिलेंगे लेकिन 20 एम्पियर के आप लोगों को इसके अंदर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो पॉइंट रहता है वो है हमारा इनपुट का। तो यहाँ पे इनपुट हमें देनी है और इनपुट के लिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, इसमें काफ़ी बंदे ना कंफ्यूज होते हैं, एक मिनट रुको। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे ना एक कनेक्टर लगाया हुआ है, कनेक्टर यहाँ पे मैंने एक लगा दिया है जो कि हमारा इनपुट के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो ब्लैक वाली वायर है ये हमारा ग्राउंड रहता है और जो ये इधर वाली वायर है ये हमारा जो प्लस पॉइंट होता है ना इनपुट के लिए, ग्राउंड, ये हमारे बोर्ड के इनपुट के लिए जो मेन होता है, ठीक है, वो ये है। और ये जो ब्लैक वाला ये ग्राउंड में रहता है। तो कई बार बंदे ना क्या करते हैं कि मतलब काफ़ी सारे बोर्ड होते हैं उनके पास, एक ही कैबिनेट के अंदर काफ़ी सारे बोर्ड फंसा देते हैं और वायरिंग उनको ढंग से करनी नहीं आती, तो इनकी जो प्लस माइनस है यानी कि इनकी जो पोलैरिटी है वो चेंज कर देते हैं। ग्राउंड का उठा के प्लस में डाल देते हैं, प्लस का उठा के ग्राउंड में डाल देते हैं, जिससे कि जो बोर्ड है उसके अंदर से साउंड अच्छी मिलती नहीं है। कभी-कभी तो मिलती ही नहीं है, थोड़ी बहुत मिलती भी है तो बिल्कुल हल्की हल्की सी साउंड मिलती है। तो इस तरीके का आप लोगों को ध्यान रखना है कि भाई जो वायरिंग है, जो इनपुट की वायर है वो अच्छे से कनेक्ट करें, ठीक है। तो इस तरीके से इसका करना है हिसाब किताब। उसके बाद जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि इसके अंदर हमारे दो फ़ैन के लिए यहाँ पे कनेक्टर दिए हुए हैं, यहाँ पे दो फ़ैन लग जाएंगे, जो कि यहाँ पे फ़ैन के लिए 45 डिग्री का थर्मोस्टेट भी है। अगर 45 डिग्री से ज़्यादा गर्म होएगा आपका बोर्ड तो जो फ़ैन है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएंगे 45 डिग्री से ज़्यादा गर्म होते ही, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक थर्मोस्टेट लगता है 85 डिग्री का या फिर 75 डिग्री पे आप यहाँ पे लगा सकते हो, जिससे कि 85 डिग्री तक अगर आपका एम्पलीफायर है वो हीट करता है तो वो ट्रिप कर जाएगा और जो आपका एम्पलीफायर है वो बंद हो जाएगा, जिससे कि जो आपका एम्पलीफायर वो प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्टेड रहेगा। उसके बाद एलईडी यहाँ पे इसके अंदर देख सकते हो 5 एलईडी दी गई है जो कि थर्मल के लिए है। अगर मान लो थर्मोस्टेट की वजह से आपका Amplifier Board ऑफ हुआ है हीटिंग की वजह से, तो यहाँ पे थर्मल वाली जो एलईडी है वो ग्लो करेगी। उसके बाद कुछ जैसे मान लो डीसी वगैरह वोल्ट आ गई पीछे से, तो उसके लिए यहाँ पे प्रोटेक्ट दिखा रहा है यहाँ पे, तो ये वाली ग्लो करेगी। उसके बाद क्लिपिंग में जा रहा है तो क्लिप वाली ग्लो करोगी। ये है सिग्नल वाली, तो सिग्नल का पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हो, ये वाली जो एलईडी है ये हमारी ग्लो करेगी। उसके बाद पावर के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो पावर के लिए ग्रीन एलईडी दी गई है, तो पावर जब भी हम इसके अंदर देंगे तो ग्रीन वाली जो एलईडी है वो हमारी ग्लो करेगी। उसके बाद यहाँ पे ड्राइवर सेक्शन है, तो ड्राइवर सेक्शन के अंदर आप देख सकते हो सारे के सारे जो दो ट्रांजिस्टर हैं वो सी इक्यावन अठानवे और उन्नीस इकतालीस यहाँ पे लगे हुए हैं। इसके जो मेन ट्रांजिस्टर्स हैं वो हमारे लगे हैं हीट सिंक के नीचे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे जिलियन के लगे हुए हैं बावन सौ और उन्नीस तरतालीस। तो हीट सिंक आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी मोटी हमने हीट सिंक इसके ऊपर लगाई हुई है ताकि एक अच्छी परफॉर्मेंस आप लोगों को लॉन्ग लास्टिंग दे सके, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर एक चीज़ और है जो कि एक दो बंदे से हमने नोटिस किया है कि यहाँ पे जो जिनर डायोड लगाया है हमने, यहाँ पे देख सकते हो पंद्रह वोल्ट का जिनर डायोड है, तो ये उड़ जाता है। और ये तब उड़ता है जब आप यहाँ पे प्लस माइनस के जो पॉइंट हैं वो गलत लगाते हो। यहाँ पे अगर मान लो हम आपने माइनस की जगह पे प्लस लगा दिया, प्लस की जगह पे माइनस लगा दिया, कुछ इस तरीके से अगर आप यहाँ पे गलत वायरिंग करते हो उसकी, तो हमारा ये जो जिनर डायोड है पंद्रह वोल्ट वाला ये जल जाता है, जिससे कि जो स्पीकर प्रोटेक्शन है इसके अंदर कोई भी सप्लाई नहीं जाती और जो हमारा स्पीकर प्रोटेक्शन वाला सेक्शन है वो बिल्कुल सेफ रहता है। ठीक है, तो यहाँ से भी ये एक तरीके से प्रोटेक्ट हो गया। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है, अगर गलती से हल्का सा भी टच हो गया ना, प्लस माइनस पे हल्का सा भी टच हो गया, वैसे ही मतलब एक दो सेकंड के लिए भी टच हो गया, तो भी आपका जो ये जिनर डायोड है ये ख़राब हो जाएगा और ये आपका जो स्पीकर प्रोटेक्शन सेक्शन है ये सेव हो जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप यहाँ पे प्लस माइनस यहाँ पे दे रहे हो और लगातार दिए ही जा रहे हो, ठीक है, तो उससे ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपका जो ये वाला सेक्शन है ये प्रोटेक्ट होगा, जी बिल्कुल भी नहीं। ये वाला जो सेक्शन है ये आपका ख़राब हो सकता है अगर आप यहाँ पे प्लस माइनस उल्टी सीधी देते हो। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है, प्लस माइनस बिल्कुल मल्टीमीटर से चेक करके आप लोगों को यहाँ पे लगानी है ध्यानपूर्वक, ठीक है। उसके बाद ही आपको जो बोर्ड है वो रन करना है या फिर जो एम्पलीफायर वो चलाना है, या फिर अपने एम्पलीफायर को सीरीज में करके पहले टेस्ट करें, उसके बाद इसकी जो टेस्टिंग है वो आप करें, ठीक है। बाकी मैंने बताया कि जैसे स्पीकर वायर आपस में टच रहती हैं तो उसका कोई इसके अंदर इशू नहीं है। तो इसलिए जितने भी जितने भी फीचर इसके अंदर हैं वो सारे के सारे आप लोगों को मैंने बताए कि किस तरीके से काम करते हैं और किस तरीके से ये बोर्ड काम करता है। तो अभी बारी आती है इसके रेट की। तो इसका जो रेट है वो रहने वाला है अपना दो हज़ार पाँच सौ रुपये। और इसके अंदर एक वेरिएंट और भी है जो सी इक्यावन अठानवे वाला है, उसका जो रेट है वो रहने वाला है आपका इक्कीस सौ रुपये। यानी कि इक्यावन अठानवे के साथ अगर आपको ये चाहिए Amplifier Board तो वो इक्कीस सौ रुपये का मिलेगा। और बावन सौ के साथ में चाहिए जिलिन वाले, ठीक है, जो कि सबके बाप हैं, आ, कोई तोशीबा वोशीबा लगा के उसके साइड में रख के चला लेना, तो उसके साथ में अगर आपको चाहिए तो वो मिलेगा आपको पच्चीस सौ रुपये का। तो ये है इसका प्राइस। तो जिस जिस भाई को ये ऑर्डर करना था, जो वेट कर रहे थे इसका, तो वो फटाफट से नंबर उठा लो डिस्क्रिप्शन से और अपना जो ऑर्डर है वो प्लेस करवा सकता है, ठीक है गाइस। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, इसकी Testing Video जो देखनी है तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप इसकी जो Testing Video है, जितने भी इसके फीचर्स वगैरह हमने टेस्ट करके दिखाए थे, स्पीकर वायर जो है वो शॉर्ट करके भी दिखाई थी, फ़ैन वैन लगा के फ़ैन भी चला के दिखाए थे इसके अंदर कि किस तरीके से काम कर रहे हैं, थर्मोस्टेट भी लगा के वो भी टेस्ट करवाए थे। तो वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा उसका लिंक, उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।